हेलो एवरीवन, जय शनिदेव। आशा करती हूँ शनिदेव की कृपा से आप सब कुशल कुशल मंगल होंगे, अपने घरों में स्वस्थ होंगे, खुश होंगे और गर्मियों को खूब इंजॉय कर रहे होंगे। तो आज का टॉपिक क्या है? आज का टॉपिक है what all you should pack in your maternity hospital bag. जब हम प्रेग्नेंट होते हैं, प्रेगनेंसी से लेकर के डिलीवरी तक हमारे दिमाग में यही चलता रहता है कि डिलीवरी के टाइम पे हमें क्या-क्या चीज़ें पैक कर लेनी चाहिए, जो चीज़ें ज़रूरत पड़ेंगी कि हमें घर वापस आकर के किसी भी चीज़ की को कोई भी चीज़ लेने वापस ना आना पड़े, मतलब हमें कोई भी दिक्कत ना आए वहाँ पे। तो इसी चीज़ के बारे में आज हम डिस्कस करेंगे। मैं अपने एक्सपीरियंस के आधार पे आपको बताऊंगी कि क्या-क्या मैंने पैक किया था, तो वही चीज़ें मैं आपको बताऊंगी और क्या-क्या चीज़ें मैंने मिस कर दी थी वो भी चीज़ें मैं आपको बताऊंगी। तो वो सारी चीज़ें अगर आप पैक करेंगे तो आपको कोई दिक्कत नहीं आएगी, चाहे वो सी सेक्शन हो या नॉर्मल डिलीवरी हो। तो चलिए फिर बढ़ते हैं आज के टॉपिक की तरफ। तो टॉपिक पे बढ़ने से पहले मैं रिक्वेस्ट करना चाहूँगी, अगर वीडियो पसंद आए तो लाइक कीजिएगा, सब्सक्राइब कीजिएगा ऐसे बहुत सारे इन्फॉर्मेटिव वीडियोस को देखने के लिए। और अगर आप चाहते हैं कि किसी भी पर्टिकुलर टॉपिक पे मैं बात करूँ, अपना एक्सपीरियंस शेयर करूँ, तो कमेंट बॉक्स में कमेंट करके बताइए, मैं ज़रूर वीडियो बनाऊँगी उस पर। तो चलिए फिर बढ़ते हैं आज के टॉपिक की तरफ। तो फर्स्ट इज़ डॉक्यूमेंट्स. जो भी डॉक्यूमेंट्स आपको हॉस्पिटल वालों ने बताए हैं वो आपको लेने हैं। Second is dresses, maternity gowns जो ऑनलाइन भी ले सकते हो आप या ऑनलाइन शॉप से भी जाके ख़रीद सकते हो। Third is undergarments and sanitary napkins आपको लेने हैं। जितने ज़्यादा हो सके उतने लीजिए, सेवन टू टेन तो रख ही लीजिए और सैनिटरी नैपकिन्स तो आपको थोड़े से और ज़्यादा रखने पड़ेंगे क्योंकि पता नहीं है कि कितने ज़्यादा यूज़ हो जाएं। थ्री टू फोर डेज़ अगर आप रहोगे तो शायद थोड़े ज़्यादा यूज़ हो जाए, तो अपने हिसाब से आप थोड़े से ज़्यादा ही रख लो। और फोर्थ इज़ आपको ब्रेस्ट फीडिंग पिलो रखना है। ब्रेस्ट फीडिंग पिलो बहुत ही ज़्यादा मदद करता है आपको स्टार्टिंग में आ, जो है फीड करवाने में बेबी को, स्पेशली स्पेशली जिनका सी सेक्शन होता है उनके लिए तो बहुत ही ज़्यादा हेल्पफुल होती है, हेल्पफुल होता है ये। तो fourth is breast feeding pillow. Fifth fifth is your slippers. आपको अपने फुटवेयर का ध्यान रखना है। फुटवेयर आपको बहुत ही ज़्यादा कंफर्टेबल फुटवेयर रखने हैं जो कि सी सेक्शन में क्योंकि मेरी मेरा सी सेक्शन से हुआ है तो इसीलिए शायद मैं सी सेक्शन की के तरफ ज़्यादा मैं बोल रही हूँ क्योंकि उसी का ज़्यादा एक्सपीरियंस है मुझे। तो I don't think कि इस चीज़ में कोई ज़्यादा डिफरेंस पड़ता होगा कि नॉर्मल है या सी सेक्शन है, दोनों में ही फुटवेयर जो है आपको बहुत ही ज़्यादा कंफर्टेबल फुटवेयर लेके चलने हैं। And sixth is nursing bras आपको रखनी है जो कि बहुत ही ज़्यादा हेल्पफुल होंगी आपको फीड कराने के लिए, आप बहुत ज़्यादा हेल्प करेंगी बेबी को। सेवेंथ is आपको लिप बाम रख लेना है एक, क्योंकि मुझे बहुत ही ज़्यादा ड्राई फील हुआ था जब डिलीवरी के बाद में लिप्स एकदम बहुत ही ज़्यादा ड्राई फील कर रहे थे, तो इसलिए एक लिप बाम ज़रूर रख लें।
एट्थ इज़ आपको वॉशरूम के, आप जब वॉशरूम वॉशरूम की जो भी चीज़ें हैं, जो भी चीज़ें आप यूज़ करते हैं, जैसे toothbrush, toothpaste, shampoo, oil, soap, hair brush, ये सारी चीज़ें आपको रख लेनी है। तो क्योंकि पता नहीं है वहाँ पे तीन से चार दिन रहना पड़ेगा या दो दिन रहना पड़ेगा, तो जो भी है दो दिन के अकॉर्डिंग भी आप दो दिन रहो चाहे चार दिन रहो, जो ये बेसिक चीज़ें हैं ये तो आपको रखनी ही है। तो बस ये थी न्यू मदर के लिए कि उसको अपने लिए क्या क्या पैकिंग करनी है। अब मैं बात करती हूँ पार्टनर की कि आपको अपने पार्टनर के लिए क्या क्या पैक करना है। अपने पार्टनर के लिए सबसे पहले आप नेक पिलो रखेंगे, क्योंकि वहाँ पे पता नहीं है कि बैठने का क्या सिस्टम है या लेटने को वहाँ पे मिलेगा कि नहीं मिलेगा। अगर वहाँ पे लेटने का कोई सिस्टम नहीं भी होगा तो वो बैठ करके आराम से रेस्ट कर सके नेक पिलो रख के। तो first is neck pillow. Second is comfortable shoes, कि आप वहाँ पे उनको भी पूरा दो या तीन दिन तक जब तक आप रहोगे तब तक वहाँ पे रहना है, तो एक कंफर्टेबल फुटवेयर जो है, शूज़ हो या स्लीपर्स हो, अकॉर्डिंग टू द वेदर जो भी वहाँ पे मौसम है, अगर सर्दी है तो सर्दी के अकॉर्डिंग शूज़, अगर गर्मियाँ हैं तो कोई नॉर्मल स्लीपर्स जो हैं जो कंफर्टेबल हो वो रख लें। थर्ड इज़ ब्लैंकेट्स. ब्लैंकेट्स बहुत ज़रूरी हैं क्योंकि अगर गर्मियाँ भी हैं तो एसी चलेगा, अगर सर्दी है तब तो रखना ही है ब्लैंकेट। ब्लैंकेट्स रख लें, एक या दो का पेयर तो रख ही लें, क्योंकि पार्टनर के लिए तो एक हो ही जाएगा, अगर कोई रिलेटिव है या कोई आ रहा है तो उसके लिए एक हो जाएगा। फोर्थ इज़ ईयरफोन्स. ईयरफोन्स रख लें ताकि थोड़ा रिलैक्स हो सके, कुछ सुन सकें, क्योंकि वो उनको तो अकेले ही बैठ मतलब बैठे ही रहना है, कुछ काम नहीं होगा वहाँ पे, तो ईयरफोन रखेंगे, कुछ मूवीज़ या कुछ भी देख सकते हैं, वो अपना टाइम पास कर सकते हैं आराम से। फिफ्थ इज़ कैश रख लें। कैश मतलब बहुत ही कम कैश रखें आ, कि आपको इमरजेंसी में आप यूज़ कर सकें, वरना आप अपना एटीएम वगैरह अपने साथ रखें कि कहीं पे भी वहाँ पे हर जगह एटीएम होता है तो वहाँ से आप निकाल लें। बहुत ही कम कैश रखें, ज़्यादा कैश ना रखें। और सिक्स्थ इज़ एक दो जोड़ी आप अपने पार्टनर के भी कपड़े रख लें, क्योंकि बहुत ज़्यादा गंदे हो जाते हैं वहाँ पे रहते रहते कपड़े। हॉस्पिटल का आ, ऐसा ही माहौल होता है वहाँ पे, कपड़े भी बहुत जल्दी गंदे हो जाते हैं, क्योंकि जो पार्टनर होता है उसको तो कभी बहुत ही ज़्यादा रश में लगा ही रहता है कुछ ना कुछ कुछ ना कुछ, तो एक दो जोड़ी आप उनके भी रख लें। तो बस यही छः सात चीज़ें हैं जो आपको अपने पार्टनर के लिए रखनी है। तो अब हम बात करते हैं बेबी के लिए, जो अभी अभी आने वाला है इस दुनिया में, उसके लिए क्या क्या पैक करना है आपको। तो बेबी के लिए सबसे पहले चीज़ है उसके बॉडी सूट्स रख लीजिए आप, आ, कम से कम फाइव पेयर तो आप रख ही लें। बॉडी सूट रख लें और वेस्ट्स रख लें, जो मतलब अंदर जो आ, कप, किसी भी टी शर्ट वगैरह के अंदर जो बनियान टाइप में हम कुछ पहनते हैं उस टाइप का कुछ रख लें, पाँच छः जोड़ी वो भी रख लें। सेकेंड सेकेंड इज़ उसके सॉक्स, बूटीज़ एंड कैप ये भी रख लें आप, दो दो जोड़ी रख लें बस। और थर्ड इज़ डायपर. डायपर बहुत ज़्यादा मतलब काफ़ी अच्छी अमाउंट में रख लें आप, कम से कम थर्टी थर्टी टू थर्टी फाइव आप रख ही लें, क्योंकि बेबी जो है स्टार्टिंग में बहुत ज़्यादा पी करता है, बहुत ज़्यादा पॉटी करता है, तो इसीलिए कम से कम इतना तो रख ही लें, क्योंकि और स्टार्टिंग में रैशेज़ के बहुत ज़्यादा डर, बहुत ज़्यादा डर होता है स्टार्टिंग में रैशेज़ के, तो वन टू आवर्स में, दो घंटे में, हर दो घंटे में या हर एक घंटे में भी आपको बदलना पड़ सकता है, तो इसलिए डायपर जो है बच्चे के ज़्यादा से ज़्यादा आप रख लें। Fourth is baby blanket. Blanket रख लें, चाहे गर्मी हो चाहे सर्दी हो, ब्लैंकेट तो बच्चे ने लेना ही है, क्योंकि गर्मियाँ होंगी तो एसी है, और अगर सर्दियाँ होंगी तो सर्दी के लिए तो लेना ही है, और जब भी आप बाहर निकलोगे तो धूप से भी बचाएगा। अगर गर्मियाँ हैं तो थोड़ा लाइट वेटेड बहुत ही हल्का ब्लैंकेट रख लें, और अगर सर्दियाँ हैं तो थोड़ा मोटा ब्लैंकेट ले लें। फिफ्थ इज़ मसलिन के हैंकरचीफ्स रख लें बच्चों के लिए, बच्चे के लिए, और कम से कम टेन टेन टू ट्वेल्व तक रख लें, तो क्योंकि बच्चे बच्चा बहुत ज़्यादा दूध भी गिराता है और कुछ ना कुछ मतलब गंदा होता ही रहता है। अगर आप मिल्क पिलाते हो, कई बार बच्चा लैच नहीं करता है तो आपको चम्मच कटोरी से भी दूध पिलाना पड़ सकता है। तो हाँ, आप एक चम्मच और एक कटोरी भी रख लें अपने साथ, क्योंकि बच्चे को जो है आपको दूध शायद हो सकता है कि लैच ना कर पाए प्रॉपर, तो चम्मच और कटोरी से भी आ, मेरे केस में ऐसा हुआ था कि वह स्टार्टिंग में विहान को मैंने आ, जितने दिन भी मैं हॉस्पिटल में थी मैंने कटोरी चम्मच से ही उसको दूध पिलाया था, क्योंकि वो लैच नहीं कर पा रहा था प्रॉपर और बॉटल से भी फीड नहीं कर पा रहा था। और सिक्स्थ इज़ कि आपको बॉटल रख लें, आप बेबी बॉटल रख लें फीड कराने के लिए उसको। बस यही सिक्स चीज़ें हैं जो आपको ध्यान रखनी है, बच्चे के लिए रखना है आपको, बेबी के लिए जो अभी नया मेहमान आने वाला है। तो आई थिंक मैं सब कुछ कवर कर चुकी हूँ जो जो चीज़ें आपको लेके जानी है। अब मैं बात करती हूँ उन चीज़ों की जो आपको बिल्कुल नहीं लेके जानी है। तो फर्स्ट थिंग इज़, कोई भी ज्वेलरी ना पहन के जाएँ, कैसी भी ज्वेलरी, चाहे छोटी मोटी भी आपने ज्वेलरी पहन रखी हो, सब कुछ निकाल देना आप डिलीवरी से पहले, क्योंकि उस टाइम डिलीवरी की इतनी ज़्यादा हबड़ दबड़ में हो सकता है कि आप कहीं रख दें, कहीं भूल जाएं या कहीं गुम हो जाए। और सेकेंड इज़ आप ज़्यादा कैश ना लेके चलें, क्योंकि वही उस टाइम भी बहुत ज़्यादा हबड़ दबड़ होती है और कुछ पता नहीं होता है कि कहीं पे भी गुम हो जा सक हो गुम हो सकते हैं, आप कहीं रख के भूल जाओगे इस तरीके से। तो कैश और ज्वेलरी नहीं लेके जानी है। थर्ड थिंग इज़, कोई भी ऐसी मेडिसिन ना लेके जाएं जो आपको डॉक्टर ने प्रिस्क्राइब नहीं करी है, जो डॉक्टर ने आपको मेडिसिन लेने के लिए नहीं बोला है वो आप मेडिसिन नहीं लेके जाएंगे। तो बस इन्हीं सब चीज़ों का ध्यान रखिए, अपना hospital bag अच्छे से पैक कीजिए और तैयारी कीजिए एक नए मेहमान के घर में आने के लिए। तो बस यही सारी चीज़ें थी जो मैंने अपने एक्सपीरियंस से देखा कि आपको क्या-क्या चीज़ों की ज़रूरत पड़ सकती है जब आप हॉस्पिटल जाएंगे डिलीवरी के टाइम पे। Okay then, bye bye, take care, have a happy and healthy baby. तो मिलते हैं अगले वीडियो में, बाय बाय।